बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब paper hacker में। आज हम बात करने वाले हैं ba 2nd year वालों के लिए education का फर्स्ट पेपर है। तो education के फर्स्ट पेपर में हमें क्या-क्या पढ़ना है, ठीक है, जो आपका पेपर अभी आने वाला है 2023 में आने वाले क्वेश्चन की बात करूंगा, 2023 में आने वाले question, ba 2nd year education का फर्स्ट पेपर है। इसमें हम बात करेंगे आल यूनिवर्सिटी के लिए, आल जितनी भी यूनिवर्सिटी है सभी के लिए, जहां पर यूपी से हैं, उत्तराखंड से हैं, या फिर आप छत-, अ, छत्तीसगढ़ से हैं, ये ठीक है, या फिर आप कह सकते हैं भोपाल से हैं, कहीं से भी, मध्य प्रदेश से हैं, या फिर आप बिहार से हैं, सबके लिए मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि आप सभी का सिलेबस सेम है। मैं आपसे बस ये कहूंगा, आपके गैस पेपर नोट्स में, बुक में जो भी आपके पास है बुक, गैस पेपर नोट्स जो भी आप मार्केट से लेके आए हैं, उस पर टिक लगा लीजिए। जो जो क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूं यही क्वेश्चन पढ़ना है, इसके अलावा कुछ और मत पढ़ना। मैं आपसे वादा करता हूं एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाने वाला है। और जो मैं आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दे रहा हूं, इसकी यदि आप PDF को डाउनलोड करना चाहते हैं तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। उस PDF पर लिंक होगा कि PDF डाउनलोड, इस तरीके से होगा कि, अ, PDF डाउनलोड, ठीक है। तो या फिर मैं आपको सिंपल तरीके से PDF लिख दूंगा, ठीक है। तो PDF के सामने एक लिंक होगा, उस पर टच करना है और ये PDF आपको पूरी खुल जाएगी। जैसे कि ये पूरा की पूरा आप देख रहे हैं, एक एक क्वेश्चन ऐसे ही खुलेगा हमारी website paper hacker dot in पर। तो आपको कहीं को जाने की जरूरत नहीं है, सीधे लिंक पर टच करना है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर PDF वाले सामने लिंक होगा, उस पर टच करना है और ये PDF खुल जाएगी। और उसके बाद में उसको क्वेश्चन को उतार लेना है या फिर वीडियो को देखकर उतार लेना है, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, बस क्वेश्चन को टिक लगा लेना है, ठीक है। मैंने आपको दोनों सुविधाएं दे दी ताकि आप उसको PDF को भी डाउनलोड कर पाए। देखिए साथियों, पहला क्वेश्चन है कि शिक्षा मनोविज्ञान क्या होता है, प्रकृति, उसकी उपयोगिता, उसकी विधि, उसका, अ, निरीक्षण पद्धति का गुण। देखिए निरीक्षण पद्धति के गुण के बारे में नहीं कहूंगा, लेकिन आपको बस ये याद करना है कि शिक्षा मनोविज्ञान क्या है, उसकी प्रकृति कैसी है और उसका उपयोग कहां किया जाता है, ठीक है, उपयोगिता के बारे में। सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो आपका पेपर में छप रहा है वो होता है सीखने के नियम। कहता है सीखने से आप क्या समझते हैं, इसके नियम क्या है, इसकी परिभाषा और कारक। सीखने को हम अ, अधिगम भी बोलते हैं कि अधिगम क्या है, अधिगम को सीखना कहते हैं। मतलब कोई चीज हम सीख रहे हैं, मान लो मैं फोन चलाना सीख रहा हूं, तो ये सीखने के नियम होंगे, कुछ तो नियम होंगे भाई सीखने के, कि भाई आपको पहले ये, ये बैक बटन पर टच करना होगा, कोई हम सेटिंग में जा रहे हैं वहां पे पीछे जाना है तो बैक, तो ये कुछ नियम तो है, तो वो नियमों के बारे में आपको बताना होता है। ऐसे बस यही आपको देखना है, ज्यादा कुछ नहीं है। यह है थॉर्नडाइक का प्रयास। थॉर्नडाइक एक व्यक्ति था, उसका प्रयास क्या था और उसकी त्रुटि, त्रुटि की मतलब क्या कमी रही है उसके सिद्धांत में, उन गुणदोषों के बारे में बताना है। अंतर्दृष्टि सिद्धांत मोस्ट इंपोर्टेंट है और ये आपका थॉर्नडाइक का जो थॉर्नडाइक थे उनका सिद्धांत बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर टिक लगाएंगे साथियों, नेक्स्ट क्वेश्चन पर सभी लोग लगा देंगे। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लो, मैं आपसे वादा करता हूं कि आपको फेल नहीं होने दूंगा। सबसे अच्छे नंबर से 85% प्लस आपको देखने को मिलेगा, टॉपर बनने वाले हो 2023 के आप। अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लो। देखो यहां कह रहे हैं अभिप्रता, अभिवृता अधिगम के लिए अनिवार्य है, महत्व बताइए, इसको देखना है, ठीक है। व्यक्तिगत विभिन्नताओं का अर्थ क्या होता है, इसके महत्व के बारे में, व्यक्तिगत विभिन्नताओं के बारे में उसका अर्थ क्या होता है, व्यक्तिगत भिन्नता किसे कहते हैं, ये आपको देखना है। अपने बुक नोट्स गैस पेपर पर टिक लगा लो, वही पढ़ना है। उसके आंसर में क्वेश्चन क्वेश्चन बता रहा हूं, आंसर आपको खुद पढ़ना है, ठीक है।
ये कहना है बुद्धि के विभिन्न सिद्धांतों को बारे में बताना है, उसकी विशेषता, उनकी उपयोगिता के बारे में। देखो आपको पता है जो बुद्धियां होती है उनके विभिन्न सिद्धांत है, उनके बारे में देखता है। व्यक्तित्व क्या होता है, व्यक्तित्व के बारे में आपको देखना है। प्रभावित करने वाले कारक, व्यक्तित्व को कौन कौन प्रभावित कर सकता है, ठीक है, और अनुवंशिक कारक के बारे में भी साथ में याद कर लेना है। मानसिक स्वास्थ्य का अर्थ क्या होता है, उसकी विशेषता के बारे में, विशिष्ट बालक से आप क्या समझते हैं उनके बारे में देखना है। शिक्षा में, शिक्षा में पिछड़े बालकों, उनकी विशेषताएं और पिछड़ेपन के प्रकार क्या है, मतलब वो किस तरीके से पिछड़ेपन है, बालक शिक्षा में क्यों पीछे रहता है, पिछड़ापन का मतलब पीछे क्यों रहता है, उसकी विशेषता क्या है, और पिछड़ेपन के कितने प्रकार होते हैं, ठीक है। सृजनात्मक बालक की पहचान आप कैसे करेंगे, कोई सृजनात्मक बालक है तो उसकी आप पहचान कैसे करेंगे, उसके अंदर क्या-क्या विशेषताएं होती हैं, यहाँ पे याद करेंगे। मनोविज्ञान किसे कहते हैं, मनोविज्ञान के बारे में, शिक्षा मनोविज्ञान में अंतर, मनोविज्ञान और शिक्षा मनोविज्ञान में अंतर आपको याद कर लेना है, ठीक है। यह है आत्मनिरीक्षण विधि क्या होती है, जीवन इतिहास विधि के गुण दोषों के बारे में देखना है, प्रयोगात्मक विधि और लाभ दोषों के बारे में याद करना है। सीखा, सीखना एक अंतराल प्रक्रिया है, इसके बारे में ये भी सीखने का अंतराल प्रक्रिया है। इस तरीके से टॉपिक होगा कि सीखना एक क्या है, अवनमन या फिर अवनतल प्रक्रिया है, बताइए, वर्णन करो इस तरीके से, ठीक है। तत्परता नियम क्या होता है, इसके उपयोग के बारे में देखेंगे। थॉर्नडाइक पर बिल्ली, देखो एक थॉर्नडाइक व्यक्ति था, उसने बिल्ली पर प्रयोग किया था, वो किस तरीके से प्रयोग किया था वो आप याद करेंगे। उसके बाद में सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन आता है, यह देखिए बुद्धि एक खंडीय और द्विखंडीय सिद्धांत के बारे में देखना है, और बुद्धि लब्धि क्या होती है, ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, ये शॉर्ट में आपका बनता है, इसको रट के जाएंगे सभी लोग, ठीक है। मानसिक आयु क्या होती है अब इसको पढ़ेंगे, संवेदना देखो संवेदनात्मक व्यक्ति के बारे में बुद्धि के बारे में पढ़ेंगे, और यहाँ है अंतर्मुखी और बहुमुखी व्यक्ति की विशेषता के बारे में पढ़ेंगे, ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। वही बोला गया है देखो प्रतिभाशाली बालक की पहचान आप कैसे करने वाले, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है। सृजनशील बालक की पहचान आप कैसे करेंगे, पिछड़े और मंद बुद्धि वाले बालक में अंतर क्या होता है, पिछड़ेपन वाले बालक और मंद मंद बुद्धि वाले बालक में आप अंतर कैसे करेंगे। ये थे 2023 में आने वाले क्वेश्चन, आप इन क्वेश्चनों को रट के ले, अभी टाइमिंग है आपके पास, रट लो, एक भी क्वेश्चन एक्स्ट्रा नहीं देखना है। और इसकी PDF आपको, ये जो क्वेश्चन देख रहे हैं, इन सारी क्वेश्चन के PDF का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाओ, PDF के सामने एक लिंक होगा, उस पर टच करो और ये PDF आपके सामने खुल जाएगी, ठीक है। और जो भी website खुले उस पर एक नीचे फॉलो का ऑप्शन होगा, तो फॉलो कर लेना, ताकि कोई भी मैं, मैं PDF को अपलोड करूंगा सबसे पहले आपको वहां मिल जाएगी। Thank you, take care.